Hello everyone, welcome back to my channel Shahami kitchen. आज मैं आपके साथ shimla mirch keema की recipe शेयर करने वाली हूँ। ये बहुत ही आसान और सिंपल रेसिपी है, झटपट बन जाने वाली डिश है ये। ज़रूर ट्राई करिएगा आप इसे। चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ एक पैन ले लिया है। पैन में मैंने हाफ़ कप ऑयल ऐड कर दिया है। ऑयल को हम गर्म होने देंगे। अब इसमें मैं ऐड करूँगी वन टीस्पून ज़ीरा। हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। मैंने यहाँ तीन मीडियम साइज़ की प्याज ली है, इसे इस तरह से कट किया है, चॉप कर लिया है। अब इसमें मैं प्याज ऐड कर दूँगी। अच्छे से हम इसे चला लेंगे। अब इसमें मैं ऐड करूँगी हरी मिर्च। मैंने यहाँ पे चार से पाँच हरी मिर्च ली है, इसे दो से तीन टुकड़ों में कट किया है। आप अपनी पसंद से जिस तरह से कट करना चाहें कर सकते हैं। प्याज को हम गोल्डन फ्राई करेंगे। देखिए हमारा प्याज गोल्डन फ्राई हो चुका है। अब इसमें मैं ऐड करूँगी मटन keema. मैंने यहाँ पर लिया है 300 ग्राम। इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे प्याज के साथ और इसे हम भूनेंगे ढककर। लो फ्लेम पर हम इसे पाँच से छः मिनट भूनेंगे। जब पाँच से छः मिनट हो जाए तो इसे चेक कर लेंगे। देखिए पाँच से छः मिनट हो गया है। अब इसे हम एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए हमारे keema का पानी अच्छे से सूख चुका है। अब इसमें हम मैं ऐड करूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। मैंने यहाँ पे दो चम्मच खाने का लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इसे भी हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स। अब इसमें ऐड करूँगी वन टीस्पून मैं नमक ऐड करूँगी। नमक हम टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालेंगे। अब इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मैं ऐड करूँगी सूखे मसाले। मैंने यहाँ हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर लिया है, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर लिया है, टू टीस्पून धनिया पाउडर लिया है, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर लिया है। अब हम इसी सारी चीज़ों को हमारे keema में ऐड कर देंगे। अब इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे keema के साथ। अब इसमें मैं ऐड करूँगी तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए थे मैंने, इसे इस तरह से कट किया है। आप चाहे तो जिस तरह से कट करना चाहे कर सकते हैं। अगर आप आलू स्किप करना चाहते हैं, ना डालना चाहें तो ना भी डालें। अब इसे हम चला लेंगे अच्छे से। चलाने के बाद हम इसे अब पानी ऐड करेंगे हाफ कप। हमें आलू को गलाने के लिए पानी चाहिए होगा हाफ कप। अब इसे हम ढक देंगे चलाकर। आलू के गलने तक हम इसे पकाएंगे। अगर हमें पानी की और ज़रूरत पड़ेगी हम और ऐड करेंगे। देखिए मैंने पाँच मिनट बाद इसे चेक कर लिया है। हमारा पानी सूख चुका है। आलू हमारा अभी गला नहीं है प्रॉपर तरीके से। मैं हाफ कप पानी और ऐड कर रही हूँ इसमें।
इसे हम और पकाएंगे पाँच से छः मिनट के लिए ढककर। पाँच से छः मिनट बाद हम इसे चेक कर लेंगे। देखिए हमने चेक कर लिया है, हमारा आलू गल चुका है। अब इसमें मैं दो खाने का चम्मच रेड चिल्ली सॉस ऐड करूँगी। सॉस डालने से हमारे keema में टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। ज़रूर ट्राई करिएगा आप इस रेसिपी को। अब मैं इसमें ऐड करूँगी दो मीडियम साइज़ की मैंने Shimla mirch ली है, मैंने इस तरह से कट किया है। अब इसे भी हम डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Shimla mirch डालने के बाद हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि हमारा आलू गल चुका है। हमने कम ही पकाना है, इसे दो से तीन मिनट ही हम पकाएंगे ढककर लो फ्लेम पर। देखिए मैंने दो से तीन मिनट इसे पका लिया है। हमारा Shimla mirch keema बनकर तैयार है। हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। अब इसमें हम कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। देखिए हमारा Shimla mirch keema बनकर तैयार है, हमने इसे सर्व कर लिया है। अगर आपको हमारी Shimla mirch keema की recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, फैमिली फ्रेंड में शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। कमेंट करके भी बताएं आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। Thank you for watching.